गुड मॉर्निंग बच्चों। आज 30 मई 2020 और आज हम लेके आए हैं आपके लिए प्रश्नावली एक दशमलव दो। पहले चैप्टर में जो संख्या पद्धति है, प्रश्नावली एक दशमलव दो में ये देखिए, नीचे दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य कारण के साथ अपना उत्तर दीजिए। पहला है, प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है। प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या है, कथन सत्य है। अब क्यों होती है पर, प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या? क्योंकि इसका कारण देखिए, हम जानते हैं कि परिमेय और अपरिमेय संख्याओं के समूह को ही हम वास्तविक संख्या का समूह कहते हैं। तो परिमेय और अपरिमेय संख्या मिलकर के एक वास्तविक संख्या बनाती हैं। अतः प्रत्येक अपरिमेय संख्या वास्तविक संख्या होती है। प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है। क्यों? क्योंकि परिमेय और अपरिमेय संख्याएँ मिलकर ही वास्तविक संख्याएँ बनाती हैं। तो वास्तविक संख्याओं में परिमेय संख्या भी आ जाएँगी और अपरिमेय संख्या भी आ जाएँगी। तो परिमेय संख्या भी वास्तविक संख्या होगी और अपरिमेय संख्या भी क्या होगी? वास्तविक संख्या होगी। तो इस तरह से इसका कारण ये स्पष्ट हो गया है। नंबर दो, संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु वर्गमूल m के रूप का होता है, जहाँ m एक प्राकृत संख्या है। M एक प्राकृत संख्या है माने m एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः कुछ भी हो सकता है। अब ये ये कथन असत्य है कि प्रत्येक संख्या संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु रूट m के रूप का होता है। ये कथन असत्य है क्योंकि संख्या रेखा पर असंख्य बिंदु होते हैं जो कि परिमेय और अपरिमेय संख्या को निरूपित करती हैं। देखिए, ये संख्या रेखा बनाई गई है और इस संख्या रेखा पर इतने ही बिंदु नहीं होंगे बल्कि असंख्य बिंदु होंगे। असंख्य बिंदुओं में परिमेय संख्या भी होंगी और अपरिमेय संख्या भी होंगी। जैसे जीरो और एक के बीच में कितनी परिमेय और कितनी अपरिमेय संख्याएँ होंगी, तो असंख्य अपरिमेय संख्या होंगी और असंख्य परिमेय संख्याएँ होंगी। तो अगर हम संख्या रेखा पर एक बिंदु लगा दें तो एक वास्तविक संख्या को व्यक्त करता है। अर्थात संख्या रेखा पर सभी वास्तविक माने परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्याएँ निरूपित की जा सकती हैं। अतः m एक प्राकृत संख्या है जो यह प्रदर्शित करती है कि देखो एम एक प्राकृतिक संख्या है, इसका मतलब एम का मान एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ अप टू सोन हो सकता है। इसका मतलब एम की जगह में एक रखा, रूट एम, रूट एक, रूट दो, रूट तीन, रूट चार, रूट पाँच, रूट छः अप टू सोन बिंदु ही संख्या रेखा पर स्थित हैं। जबकि संख्या रेखा पर स्थित किन्हीं दो पूर्णांकों के मध्य असंख्य परिमेय और अपरिमेय संख्याएँ हो सकती हैं। अतः ये जो कारण है, ये जो प्रश्न है हमारे पास कि संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु रूट एम के रूप का होता है, ये असत्य है। नंबर थर्ड है, प्रत्येक वास्तविक संख्या एक अपरिमेय संख्या होती है। तो प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय संख्या होती है माने ये कारण भी, ये भी असत्य है। प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय संख्या नहीं हो सकती है, क्योंकि परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्याएँ मिलकर ही वास्तविक संख्याओं का समूह बनाती हैं। तो प्रत्येक वास्तविक संख्या जो है अपरिमेय संख्या नहीं होगी। वास्तविक संख्याओं में परिमेय संख्या भी आती हैं और अपरिमेय संख्या भी आती हैं, इसलिए वास्तविक संख्या, प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय संख्या नहीं हो सकती है। ये अतः प्रत्येक अपरिमेय संख्या वास्तविक संख्या होती है, परंतु प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय संख्या नहीं हो सकती। अपरिमेय प्रत्येक अपरिमेय संख्या तो वास्तविक संख्या होगी, लेकिन प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय संख्या नहीं हो सकती है। जैसे पाँच एक वास्तविक संख्या है, लेकिन अपरिमेय संख्या नहीं है। तो ये कारण स्पष्ट हो गया है इसका। प्रश्न संख्या दो, क्या सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय होते हैं? यदि नहीं तो एक ऐसी संख्या के वर्गमूल का उदाहरण दीजिए जो एक परिमेय संख्या है। तो देखिए, क्या सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय होते हैं? नहीं, सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय नहीं होते हैं। जैसे वर्गमूल एक का मान निकालेंगे हम तो धन एक भी आएगा, ऋण एक भी आएगा, माने धन एक का वर्ग भी एक होगा और ऋण एक का वर्ग भी धन एक होगा, जो कि परिमेय संख्या है। अन्य उदाहरण देखिए, जैसे वर्गमूल चार का, चार का वर्गमूल निकालें तो धन दो भी आएगा, ऋण दो भी आएगा, क्योंकि धन दो का वर्ग भी चार होगा, ऋण दो का वर्ग भी चार होगा, ऋण दो गुणा ऋण दो माने चार। और वर्गमूल नौ का वर्ग भी, वर्गमूल भी धन ऋण तीन होगा, धन तीन भी होगा, ऋण तीन भी होगा। और वर्गमूल सोलह, सोलह का वर्गमूल भी धन चार भी होगा, ऋण चार भी होगा, इत्यादि। ये सभी संख्याएँ परिमेय संख्याएँ हैं। अतः सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय नहीं होते हैं।
ये हो गया। अब मैं आपको कुछ नई चीज़ आपको दिखा रहा हूँ। देखो, वर्गमूल दो और वर्गमूल तीन को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना। तो वर्गमूल दो को संख्या रेखा पर कैसे प्रदर्शित करेंगे, कैसे निरूपण करेंगे? सबसे पहले आप एक परिमेय संख्या खींच दें, एक संख्या रेखा खींच देंगे। और संख्या रेखा पे देखो मैंने ये क्या किया, थोड़ा चित्र बड़ा बनाने के लिए दो दो इकाई पर बिंदु मार दिए। दो बराबर बराबर दूरी पर ये बिंदु लगाए गए हैं, दो दो इकाई दूरी पर। दो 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 इकाई की दूरी पर ये बिंदु मैंने लगा दिए हैं एक संख्या, एक रेखा खींच के। तो दो दो सेंटीमीटर की दूरी पर ये लगा दिए गए हैं बिंदु। अब प्रत्येक बिंदु जो है एक वास्तविक संख्या को व्यक्त करेगा, माने ये पूर्णांकों को व्यक्त करेगा, धन पूर्णांक और ऋण पूर्णांकों को। तो आप क्या करेंगे, कहीं पर बीच में शून्य लिख लिया, शून्य के से बराबर दूरी पर एक दो तीन ये धन पूर्णांक इधर आ गए दाईं तरफ और ऋण पूर्णांक बाईं तरफ आ गए शून्य के, ऋण एक ऋण दो ऋण तीन ऋण चार अप टू सो ऑन। आप जितने भी लगाना चाहें उतने लगा सकते हैं। अब आप क्या करेंगे, इस ये जो जीरो से एक तक है इसको दो सेंटीमीटर माना मैंने, दो से एक से दो तक है इसको भी दो सेंटीमीटर दूरी लिया, दो से तीन तक है इसको दो सेंटीमीटर दूरी लिया, जीरो से एक तक है इसको भी दो सेंटीमीटर, एक से दो तक है इसको भी दो सेंटीमीटर, और आगे भी बराबर बराबर दूरियों पर आप पूर्णांकों को व्यक्त कर सकते हैं। तो इसको मैंने इस दो सेंटीमीटर को एक इकाई के बराबर मान लिया, एक इकाई। तो वर्गमूल दो का मतलब है पाइथागोरस प्रमेय से एक का वर्ग धन एक का वर्ग का वर्गमूल, तो एक का वर्ग धन एक का वर्ग बराबर ये वर्गमूल दो हो गया। मतलब हमें आधार भी एक सेंटीमीटर चाहिए या एक इकाई चाहिए और ऊंचाई लंब भी एक इकाई चाहिए। तो अब हमने क्या किया, यहाँ से जीरो से एक, अब एक पर जो है बिंदु एक पर जो है नब्बे अंश का कोण बना दिया, एक पर, एक पर जो है नब्बे अंश का कोण बना दिया। अब नब्बे अंश का कोण बनाया आपने, ये बिंदु मार दिया यहाँ, नब्बे अंश का कोण ये बन रहा है। अब आपने क्या किया, ये रेखा खींची और ये रेखा कितनी खींची, ये खींचनी है आपको जितना कि जीरो से एक के बीच की दूरी है। जीरो से एक के बीच की दूरी को मैंने दो सेंटीमीटर लिया है, तो आप इसको भी दो सेंटीमीटर लेंगे। दो सेंटीमीटर बराबर एक इकाई ले रखा है हमने, इसको एक मात्र एक इकाई के बराबर मान रखा है। चित्र थोड़ा बड़ा बनाने के लिए आप तीन इकाई की बराबर दूरी भी ले सकते हैं, तीन सेंटीमीटर की, चार सेंटीमीटर की, पाँच, बराबर दूरियां लेनी है तो आप ये कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो सेंटीमीटर की बराबर दूरियां ली हैं, तो इसको दो सेंटीमीटर ले लिया मैंने, दो सेंटीमीटर ले लिया। अब आप जो है इस बिंदु को यहाँ मिला देंगे जीरो से, इसको जीरो से मिला देंगे तो ये एक इकाई हो गया, ये एक इकाई हो गया, एक का वर्ग एक, दो का वर्ग एक, तो एक और एक दो, दो वर्गमूल दो, ये आ जाएगा पाइथागोरस प्रमेय से, इसका मान वर्गमूल दो होगा। अब आप जीरो को केंद्र मान करके और इस दूरी का चाप काट देंगे, इस दूरी का, इस दूरी का चाप काट देंगे, ये पूरा चाप काट देंगे, इधर ये ऐसे चाप काट देंगे। तो चाप काटने पर आप देख रहे हैं ये संख्या रेखा को ये चाप यहाँ पर काट रहा है, ये संख्या रेखा को यहाँ पर काट रहा है और यहाँ काट रहा है। तो वर्गमूल, ये भी वर्गमूल दो को व्यक्त करेगा और ये भी वर्गमूल दो के ऋणात्मक मान को व्यक्त करेगा। तो ये वर्गमूल दो हो गया यहाँ पर, मतलब वन पॉइंट समथिंग आए गए। अगर आप ये नापेंगे जीरो से यहाँ तक तो आपको कुछ वैल्यू मिलेगी इसकी, या यहाँ से यहाँ तक माले नापेंगे तो माइनस में वैल्यू मिलेगी ये। तो इस तरह से ये वर्गमूल दो का निरूपण है। ऐसे ही आप वर्गमूल तीन का निरूपण भी संख्या रेखा पर कर सकते हैं। आप दो दो इकाई की बराबर दूरी पर अंक ले सकते हैं, दो दो इकाई की बराबर दूरी पर। चित्र को थोड़ा बना बड़ा बनाने के लिए नहीं तो एक एक इकाई भी ले सकते हैं, एक एक सेंटीमीटर भी ले सकते हैं, लेकिन उससे चित्र छोटा आएगा। तो आप बराबर बराबर दूरी पर दो दो, दो सेंटीमीटर की दूरी पर बिंदु लगा दीजिए, या तीन तीन सेंटीमीटर की दूरी पर बिंदु लगा दीजिए, ये चार चार सेंटीमीटर की दूरी पर बिंदु लगा दीजिए। जैसे आपकी इच्छा चित्र और बड़ा बनाना हो तो चार चार तीन तीन सेंटीमीटर की दूरी पर बिंदु लगा दीजिए। अब आप जो हैं उन बिंदुओं में बराबर, यहाँ पर हमने जीरो लिख दिया, <clears throat> जीरो के दाईं तरफ एक दो तीन चार अप टू सोन जितने बिंदु लिखना चाहे उतने लिख सकते हैं। और जीरो के बाईं तरफ ऋण एक ऋण दो ऋण तीन ऋण चार अप टू सोन लिख सकते हैं। अब आपने वही सबसे पहले वर्गमूल दो का मान निकालेंगे तो ये एक इकाई मान लेंगे जीरो <coughs> ज़ीरो से एक तक एक इकाई, दो सेंटीमीटर बराबर एक इकाई मान लिया हमने इसको। और इधर भी यहाँ से और यहाँ तक की दूरी को एक इकाई मान लिया। तो हम ये एक पर क्या करेंगे, नब्बे अंश का कोण बनाएँगे, नब्बे अंश का कोण बनाएँगे और यहाँ बिंदु लगा देंगे और इसको मिलाएँगे इस बिंदु को, लेकिन कितना बढ़ाएँगे इसको, एक सेंटीमीटर की, दो, दो सेंटीमीटर की दूरी तक इसको बढ़ाएँगे। जितना ज़ीरो से एक तक है उतना ही यहाँ से यहाँ तक बढ़ाएँगे। ये बढ़ाया, अब इसको मिला देंगे तो ये एक हो गया, ये भी एक हो गया, तो ये वर्गमूल दो हो गया। हम दो दो सेंटीमीटर इसलिए ले रहे हैं कि चित्र बड़ा बने, और दो सेंटीमीटर को हमने एक के बराबर मान लिया, एक इकाई के बराबर। अब इस बिंदु पर पुनः नब्बे अंश का कोण बनाएँगे। देखिए इस बिंदु पर पुनः नब्बे अंश का कोण बनाएँगे। ये देखो नब्बे अंश का कोण बनाया, यहाँ बिंदु लगा देंगे, ये बिंदु लगा दिया। फिर इस पर भी हम इसको मिलाते हुए यहाँ से दो सेंटीमीटर खींचेंगे। दो सेंटीमीटर माने एक इकाई, तो दो सेंटीमीटर खींचा हमने तो ये भी एक इकाई हो गया, एक एक एक। अब देखिए वर्गमूल दो, वर्गमूल दो का स्क्वायर पाइथागोरस प्रमेय से वर्गमूल दो का स्क्वायर धन एक का स्क्वायर का वर्गमूल, तो वर्गमूल दो का स्क्वायर हो जाएगा दो धन एक का स्क्वायर एक का वर्गमूल, और ये बराबर वर्गमूल तीन। तो इसका मान इसको यहाँ मिला देंगे, इसको यहाँ मिला देंगे जीरो से, तो इसका मान जो है वर्गमूल तीन होगा। अब आप क्या करेंगे, यहाँ जीरो पर प्रकार की नोक रखेंगे और इतनी दूरी का चाप काट देंगे, इतनी दूरी का, इस दूरी का चाप काट देंगे, यहाँ भी कटेगा और यहाँ भी कटेगा ये पूरा। अब जहाँ पर इसने इसको काटा संख्या रेखा को, ये वर्गमूल तीन हो गया। ये क्या हो गया, यहाँ पर ये वर्गमूल तीन हो गया, और इधर वर्गमूल तीन की ऋणात्मक मान हो गया है, ये वर्गमूल तीन का ऋणात्मक मान और ये वर्गमूल तीन का धनात्मक मान यहाँ पर, तो ये वर्गमूल तीन को व्यक्त करेगा संख्या रेखा पर। इसी प्रकार आपके पास प्रश्न नंबर पाँच है, तीन है, दिखाइए संख्या रेखा पर वर्गमूल चार को किस प्रकार निरूपित किया जा सकता है। वर्ग, अब देखिए वर्गमूल पाँच का संख्या रेखा पर निरूपण कैसे करेंगे हम।
यह जैसे हमने अभी तक किया वर्गमूल दो और वर्गमूल तीन का, वैसे ही आप ये संख्या रेखा खींच देंगे। और मैं बता रहा हूँ कि हम मैंने यहाँ पर दो दो सेंटीमीटर की दूरी पर ये बिंदु ले रखे हैं, बराबर बराबर दूरी पर। आप तीन तीन सेंटीमीटर की दूरी पर भी ले सकते हैं। एक सेंटीमीटर दूरी पर बिंदु लेने के लिए मैं इसलिए मना कर रहा हूँ कि आपका जो चित्र आएगा वो बहुत छोटा हो जाएगा, इसलिए आप कम से कम दो दो सेंटीमीटर की दूरी पर ये बिंदु ले लें या तीन तीन सेंटीमीटर की दूरी बराबर दूरी पर ये बिंदु ले लें। और दो सेंटीमीटर को हम एक मात्रक के बराबर मान लेंगे, एक इकाई के बराबर मान लेंगे। अब मैंने ये बिंदु लगाए। अब अब जो है एक बिंदु को शून्य मान लिया, शून्य के दाईं ओर जो है एक दो तीन चार बराबर बराबर दूरी पर हैं, दो दो इकाई दो दो सेंटीमीटर की दूरी पर। और जीरो के बाईं ओर ऋण एक ऋण दो ऋण तीन बराबर बराबर दूरी पर हैं। अब हमने क्या किया, सबसे पहले जैसे वर्गमूल दो का मान निकालते हैं वैसे ही निकालेंगे। ये देखो एक पर जो है नब्बे अंश का कोण बनाया और इस पर कितना ले लिया हमने, इसको यहाँ मिलाते हुए केवल दो सेंटीमीटर लिया हमने, ये दूरी दो सेंटीमीटर ली। तो दो सेंटीमीटर की दूरी ले लेंगे हम और दो सेंटीमीटर की दूरी जो है एक मात्रक को व्यक्त करेगी, एक मात्रक को व्यक्त करेगी एक इकाई को। तो ये भी एक हो गया, ये भी एक हो गया, तो ये वर्गमूल दो हो जाएगा। अब फिर आप इसको यहाँ मिला दो। अब फिर आप यहाँ पर नब्बे अंश का कोण बनाइए, नब्बे अंश का कोण बनाया, ये देख लीजिए नब्बे अंश का कोण बनाया, इसको यहाँ से मिलाते हुए आपने जो है दो सेंटीमीटर की दूरी ले ली, ये बराबर दूरियां लेनी है। तो ये दो सेंटीमीटर की दूरी ले ली, तो ये एक इकाई मान लिया इसको हमने, एक इकाई। तो अब इसको यहाँ मिला देंगे, इसका मान वर्गमूल तीन हो जाएगा। फिर यहाँ पर चांदे से नब्बे अंश का नब्बे अंश का चा कोण बनाया इस रेखा के साथ, ये नब्बे अंश का कोण बनाया, यहाँ बिंदु लगा दिया। तो इस बिंदु को मिलाते हुए आप यहाँ पर दो सेंटीमीटर ही बढ़ाएंगे, दो सेंटीमीटर माने एक मात्रक, एक मात्रक बढ़ाया, इसको यहाँ मिला दिया, तो ये वर्गमूल तीन है, ये एक है, इसका मान वर्गमूल चार हो जाएगा। वर्गमूल चार माने दो, दो को व्यक्त करेगा ये। और अब फिर ये इस पर जो है नब्बे अंश का कोण बना देंगे, नब्बे अंश का कोण यहाँ पर इस रेखा के साथ, ये ये नब्बे अंश का कोण बना दिया इस रेखा के साथ, और यहाँ बिंदु लगा दिया नब्बे अंश। और इसको कितना बढ़ाएंगे अब हम, दो सेंटीमीटर ही बढ़ाएंगे। दो सेंटीमीटर बढ़ाएंगे माने दो सेंटीमीटर जो है एक इकाई को व्यक्त कर रहा है, एक मात्रक को व्यक्त कर रहा है। तो अंत में आप देख रहे हैं ये ये आधार हो गया, ये लंब हो गया। तो पाइथागोरस प्रमेय से वर्गमूल चार का स्क्वायर धन एक का स्क्वायर बराबर ये वर्गमूल पाँच का स्क्वायर, इसको यहाँ मिला देंगे, इसको यहाँ मिला देंगे। उसके बाद जीरो को केंद्र मानकर, यहाँ केंद्र मानकर इस दूरी का चाप काट देंगे, ये इस दूरी का, इस दूरी का चाप हम काट देंगे और ये आधार को कहीं काटेगा, आधार को दोनों ओर कहीं काटेगा। तो आप देखेंगे जहां पर काट रहा है ये वर्गमूल पाँच हो गया, ये वर्गमूल पाँच हो गया और इधर भी काट रहा है तो ये वर्गमूल पाँच का ऋणात्मक मान हो गया है यहाँ पर। तो अगर जीरो से आप इस दूरी को नापें पटरी से, तो ये जीरो से यहाँ तक की दूरी उतनी ही होगी जितनी जीरो से यहाँ तक की दूरी है। ये ऋणात्मक मान हो गया वर्गमूल पाँच का और ये वर्गमूल पाँच का धनात्मक मान हो गया। तो इस तरह से वर्गमूल पाँच को हम संख्या रेखा पर व्यक्त करेंगे। इन चीज़ों का आप अभ्यास करना, समझ में ना आए तो मैसेज करके मुझे सूचित करना कि गुरुजी ये समझ में नहीं आ रहा है, इसको दोबारा बता दीजिए, तो मैं कोशिश करूंगा उस पर छोटा सा वीडियो बनाने का। धन्यवाद। घर में रहें, सुरक्षित रहें।